टीम इंडिया का जो स्क्वाड है, टेस्ट स्क्वाड, यानी पहले मैच के लिए बांग्लादेश के खिलाफ वो अनाउंस हो चुका है। सबको बेसब्री से इंतजार था आखिरकार कौन कौन से खिलाड़ी को जो है वो चुना गया है, कौन कौन से जो खिलाड़ी हैं वो आप लोग को देखने को मिल सकते हैं। ये सब लोग जानने के लिए बिल्कुल बेचैन थे, बेकरार थे, क्योंकि इंडिया वर्सेस बांग्लादेश का टेस्ट सीरीज होने वाला है और बांग्लादेश की जो टीम है वो दो बार इंडिया के खेली है और टेस्ट सीरीज और दोनों बार हार की गई है। इस बार भी आने वाली है और इस बार चर्चा में इसीलिए क्योंकि बांग्लादेश गई थी पाकिस्तान खेलने में और पाकिस्तान को घर में जाकर के हरा करके आई है, तो इस बार काफ़ी ज़्यादा जो चर्चा में है। और कौन कौन से प्लेयरों को सेलेक्ट किया गया है चलिए आप लोग को बताते हैं कि टीम इंडिया का स्क्वाड जो है पंद्रह खिलाड़ी कौन कौन से हैं, चलिए आप लोग को बताते हैं। फर्स्ट टेस्ट के स्क्वाड में सबसे पहले जो नाम है वो रोहित शर्मा का है जो कैप्टन है। उसके बाद यशस्वी जायसवाल आते हैं और उसके बाद शुभमन गिल को चुना गया है, विराट कोहली को भी चुना गया है और के राहुल को भी चुना गया है, क्योंकि के राहुल जो है वो के राहुल अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, विराट कोहली भी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे थे। उसके बाद सरफराज खान को चुना गया और ऋषभ पंत को विकेट कीपर में लिया गया है। बहुत सारा सवाल था ऋषभ पंत को लेकर के कि ऋषभ पंत को चुना जाएगा कि नहीं चुना जाएगा, लेकिन ऋषभ पंत को भी एज ए विकेट कीपर चुना गया है और ध्रुव जुरेल को चुना गया है और साथ में रविचंद्रन अश्विन को चुना गया है, रविंद्र जडेजा को चुना गया है, अक्षर पटेल को चुना गया है, कुलदीप यादव को चुना गया है, साथ में मोहम्मद सिराज को चुना गया है और अक्षदीप को चुना गया है। उसके बाद जो है जसप्रीत बुमराह और यश दयाल को चुना गया है। आप लोगों ने एक वीडियो देखा होगा जिसमें मैंने स्क्वाड बताया था कि कौन कौन से स्क्वाड को बांग्लादेश के खिलाफ चुना जा सकता था। आप लोग एक चीज़ आप लोग देख रहे होंगे कि ये जो स्क्वाड है पूरा मैच कर रहा होगा, उससे एक दो प्लेयर ही मैच नहीं कर रहे हैं, बाकी बात पूरा प्लेयर जो है वो मैच कर रहा होगा। उसके बाद ये जो स्क्वाड है ये पहले टेस्ट मुकाबले के लिए, दूसरा टेस्ट मुकाबले के लिए यानी first test of the Bangladesh test series, यानी टेस्ट सीरीज जो हो रहा है इसमें पहला मैच का जो है, पहला मुकाबला का जो है ये स्क्वाड है, उसका दूसरे मुकाबले का स्क्वाड अलग आएगा, यानी प्लेयर में चेंजेज भी हो सकते हैं। लेकिन अभी जो है फिलहाल जो आया है वो प्लेयरों का लिस्ट जिसमें से रोहित शर्मा है, यशस्वी जायसवाल है, शुभमन गिल है, विराट कोहली है, के राहुल है, सरफराज खान, ऋषभ पंत, ध्रुव जुरेल और साथ में रविचंद्रन अश्विन और रविंद्र जडेजा, अक्षर पटेल, कुलदीप यादव, मोहम्मद सिराज, अक्षदीप और साथ में जसप्रीत बुमराह और यश दयाल। ये हैं अभी स्क्वाड, अभी मौजूदा स्क्वाड जो पहले टेस्ट मुकाबले के लिए अनाउंस किया गया है।
और वहीं श्रेयस अय्यर को मौका नहीं मिला है, गायकवाड़ को मौका नहीं मिला, शिवम दुबे को मौका नहीं मिला है और सारे प्लेयरों को मौका नहीं मिला है। लेकिन वहीं अगले जो टेस्ट मुकाबला होगा यानी बांग्लादेश के खिलाफ दो टेस्ट मुकाबला होना है, तो ये पहला टेस्ट मुकाबले के लिए स्क्वाड है। वही जब दूसरा टेस्ट मुकाबला होगा तो उसके लिए आप लोग अलग स्क्वाड देखने को मिल सकते हैं, लेकिन अभी वो अनाउंस नहीं किया गया है।